साहित्यिक कहानियों की श्रृंखला में आज कथा साहित्य में सुनिए रवीन्द्रनाथ टैगोर जी द्वारा लिखी कहानी पाषाणी। अपूर्व कुमार बीए पास करके ग्रीष्मावकाश में विश्व की महान नगरी कलकत्ता से अपने गांव को लौट रहा था। मार्ग में छोटी सी नदी पड़ती है। वह बहुधा बरसात के अंत में सूख जाया करती है, परंतु अभी तो सावन मास है। नदी अपने यौवन पर है। गांव की हद और बांस की जड़ों का आलिंगन करती हुई तीव्रता से बहती चली जा रही है। लगातार कई दिनों की घनघोर बरसात के बाद आज तनिक मेघ छटे हैं और नभ पटल पर सूर्यदेव के दर्शन हो रहे हैं। नौका पर बैठे हुए अपूर्व कुमार के हृदय में बसी हुई प्रतिमा यदि दिखाई देती तो देखते कि वहां भी इस नवयुवक की हृदय सरिता नव वर्ष से बिल्कुल तट तक भर गई है और सरिता का जल ज्योति से झिलमिल झिलमिल और वायु से छप छप कर रहा है। नौका यथास्थान घाट पर लगी है। नदी के उस तट पर से वृक्षों की आड़ में से अपूर्व के घर की छत स्पष्ट दिखाई दे रही है। घर पर किसी को खबर तक नहीं कि अपूर्व शहर से लौट रहा है। अतः घर पर से लेवाने के लिए कोई नहीं आया। नाविक सूटकेस उठाने के लिए तैयार हुआ तो अपूर्व ने उसे इनकार कर दिया। वो स्वयं ही सूटकेस हाथ में उठाकर आनंद की लहर से झटपट नौका से उतर पड़ा। उतरते ही घाट पर थी फिसलन। सूटकेस सहित वो दलदल में गिर पड़ा और ज्यों ही गिरा त्यों ही ना जाने किधर से मोटी ऊंची हास लहरी ने आकर समीप के पीपल पर बैठी हुई चिड़ियों को उड़ा दिया। अपूर्व बहुत ही लज्जित हुआ और झटपट स्वयं को संभाल कर चहुं ओर देखने लगा। देखा कि घाट के एक छोर पर जहां महाजन की नौका से नई ईंटें उतारकर इकट्ठी की गई हैं, उन्हीं पर बैठी हुई एक नवयौवना हंसते हंसते लोटपोट हो रही है। अपूर्व ने पहचान लिया कि वो उसी के पड़ोसी की लाडली बेटी मृगमयी है। पहले इनका घर यहाँ से बहुत दूरी पर बड़ी नदी के तट पर था। दो तीन साल गुजरे, नदी की बाढ़ के कारण उन्हें वह स्थान छोड़कर वहां चला आना पड़ा। मृगमयी के विषय में बहुत कुछ अपवाद सुनने के लिए मिलता है। ग्रामीणवासी पुरुष तो इसे स्नेह के स्वर में पगली कहकर पुकारते हैं, लेकिन उनके घरवालियां इसके उद्दंड स्वभाव से सर्वदा त्रस्त, चिंतित और शंकित रहा करती हैं।
गांव के छोकरों के साथ ही उसका खेल होता है, क्योंकि समवयस्क लड़कियों के प्रति उसकी अवज्ञा की सीमा नहीं। बालकों के राज्य में ये लड़की एक प्रकार से शत्रु पक्ष की सेना के उपद्रव के समान सी प्रतीत होती है। पिता की लाडली बिटिया ठहरी और इसीलिए वो इतनी निर्भय रहती है। वास्तव में इस विषय मृगमयी की माँ अपने सहेलियों के आगे हर समय अपने पति के विरुद्ध फरियाद किया ही करती, मगर फिर भी यह सोचकर कि पिता बेटी को लाड करते हैं और जब यह अवकाश के समय घर रहते हैं तो मृगमयी के नेत्रों के अश्रु उनके हृदय पटल पर बहुत ही आघात पहुंचाते हैं। वे प्रवासी पति का स्मरण करके लड़की को किसी भी तरह पीड़ा नहीं पहुंचा सकती। मृगमयी का रंग देखने में अधिक साफ नहीं है। छोटे छोटे घुंघराले केश पीठ पर आच्छादित रहते हैं। चेहरे पर बिल्कुल बचपना छाया रहता है। बड़ी बड़ी कजरारी आंखों में ना तो लज्जा है, ना भय और ना हाव भाव में किसी प्रकार का संशय। वो लंबी, परिपुष्ट, स्वस्थ और सबल है। उसकी आयु अधिक है या कम, यह प्रश्न किसी के मन में उठता ही नहीं। यदि उठता तो ग्रामीण पड़ोसी इस बात पर माँ बाप की निंदा करते कि अभी तक ये कुंवारी ही फिर रही है। जब कभी गांव के विदेशी जमींदार की नौका आकर घाट पर लगती है तो उस दिन ग्रामीणवासी उसकी आवभगत में घबरा से जाते हैं। गृहिणियों की मुख रंगभूमि पर अकस्मात नाक के नीचे तक अवगुंठन खिंच जाता है। परंतु मृगमयी ना जाने कहाँ के किसी के वस्त्रों से हीन बच्चे को उठाए हुए घुंघराले केशों को पीठ पर बिखेरे जा खड़ी होती है। जिस देश में कोई शिकारी नहीं, कोई मुसीबत नहीं, उस देश की मृगी शावक की तरह निडर खड़ी हुई आश्चर्यचकित सी देखा करती और अंत में बाल संगियों के पास जाकर इस नए मानव के आचार व्यवहार के विषय में विस्तार के साथ भूमिका बांधती। हमारे अपूर्व कुमार ने अवकाश के दिनों में घर आकर इससे पहले और भी दो चार बार इस सीमाहीन नवयौवना को देखा है और फालतू समय में, यहाँ तक कि काम के समय में भी इसके विषय में विचार किया है। इस धारा पर बहुत से चेहरे देखने में आते हैं, पर कोई कोई चेहरा ऐसा होता है कि ना कुछ कहना ना सुनना, चट से मन के भीतर जाकर ऐसा बस जाता है कि उसे निकालना मुश्किल हो जाता है।
केवल सौंदर्य के कारण ही ऐसा होता है, सो बात नहीं, वह तो कुछ और ही है। संभवतः वह है स्वच्छता। अधिकांश चेहरों पर मानव प्रकृति पूरी तौर से अपनी ज्योति से नहीं जगमगा पाती। जिस चेहरे पर हृदय के कोने में छिपा हुआ वो रहस्यमय व्यक्ति बिना रुकावट के बाहर निकलकर दिखाई देता है, वो चेहरा सैकड़ों हजारों में छिपता नहीं, पल भर में हृदय पटल पर अंकित हो जाता है। इस लड़की के चेहरे पर, आंखों पर एक चंचल और उद्दंड नारी प्रकृति सदैव स्वच्छंद और वन के दौड़ते हुए हिरन की तरह दिखाई देती रहती है, भागती फिरती रहती है। और इसलिए ऐसे सलोने चंचल मुख को एक बार देख लेने पर फिर सहज में वह भुलाया नहीं भूला। पाठकगण को यह बताने की आवश्यकता नहीं कि मृगमयी की कौतूहलता से भरी हास्य ध्वनि चाहे कितनी ही मृदु क्यों न हो, लेकिन अभागे अपूर्व के लिए वह तनिक कुछ दुखदाई ही साबित हुई। मारे लज्जा के उसका चेहरा सुर्ख हो उठा और हाथ का सूटकेस झटपट नाविक के हाथ में सौंपकर वो शीघ्रता से अपने घर की ओर चल दिया। नदी का किनारा, वृक्षों की छाया, पक्षियों का मृदु कलरव, प्रभात की मीठी मीठी धूप और बीस वर्ष की अवस्था। कतिपय ईंटों का ढेर ऐसा कुछ खास उल्लेख योग्य नहीं, पर उस पर जो मानवी बैठी थी उसने उस शुष्क और नीरस आसन पर भी एक प्रकार का मूक सौंदर्य का भाव फैला रखा था। छी छी, ऐसे दृश्य के मध्य में प्रथम पग उठाते ही जिसका सारा का सारा व्यक्तित्व प्रहसर में परिवर्तित हो जाए तो उसके भाग्य की इससे बढ़कर निष्ठुरता और क्या हो सकती है। ईंटों के ढेर से बहती हुई हंसी की तरंग सुनते सुनते वृक्षों की छाया के नीचे दलदल में सनी निम्न दुकुल सूटकेस लिए हुए श्रीयुत अपूर्व जी किसी तरह अपने घर पहुंचे। अकस्मात ही बेटे के पहुंच जाने से विधवा मां मारे उल्लास के फूली न समाई। उसी समय खोया, दही, दूध और बढ़िया मछली की तलाश में दूर पास सब स्थानों पर आदमी दौड़ाए गए और पास पड़ोस में भी एक प्रकार की हलचल सी पैदा हो गई। भोजन की समाप्ति पर मां ने बेटे के आगे ब्याह का प्रस्ताव छेड़ा। अपूर्व इसके लिए तैयार तो था ही, कारण यह प्रस्ताव बहुत पहले से ही पेश था। केवल अपूर्व तनिक कुछ नई रोशनी के चक्कर में आकर हट कर बैठा था कि बीए पास किए बिना विवाह हरगिज नहीं कर सकता इत्यादि।
अब तक उसकी माँ उसके पास होने की ही राह देख रही थी, सो अब किसी प्रकार की आपत्ति उठाने के मायने हैं कि झूठी बहानेबाजी। अपूर्व ने कहा, पहले लड़की तो देखो, फिर देखा जाएगा। माँ ने उत्तर दिया, लड़की वड़की सब देखी जा चुकी है, उसके लिए तुझे फिक्र करने की जरूरत नहीं। किंतु अपूर्व उसके लिए स्वयं ही फिक्र करने के लिए उद्यत हो गया। बोला, लड़की बिना देखे मैं विवाह नहीं कर सकता। माँ सोच में पड़ गई, ऐसी अनोखी बात तो आज तक नहीं सुनी थी। फिर भी वो राजी हो गई। रात को अपूर्व दीपक बुझाकर बिस्तर पर जा पड़ा। पड़ते ही बरसात यामिनी की सारी की सारी स्वर लहरी और पूर्व निस्तब्धता के उस पार से उसकी सेज पर एक उच्छ्वासित उच्च मृदु कंठ की हास ध्वनि आ आकर उसके कानों में झंकृत होने लगी। उसका अशांत मन स्वयं को बार बार निरंतर यह कह कहकर व्यथित करने लगा कि सवेरे वो जो पैर फिसलकर गिर पड़ा था, उसका किसी न किसी युक्ति से सुधार कर लेना ही चाहिए। उस नवयौवना को यह मालूम ही नहीं कि मैं अपूर्व कुमार हूँ। अचानक फिसलन पर पांव पड़ जाने से दलदल में गिर जाने पर भी मैं कोई उपेक्षणीय गांव का वासी नहीं। अगले दिन अपूर्व को लड़की देखने जाना था। अधिक दूर नहीं, पड़ोस में ही लड़की वालों का घर है। तनिक कुछ कोशिश करने के बाद ही कपड़े बदन पर डाले। निम्न दुकुल धोती और दुपट्टा जोड़कर रेशमी अचकन, सिर पर अमीरी रंग की गोल पगड़ी और पैरों में बढ़िया चमकते हुए जूते पहनकर रेशमी कपड़े की बढ़िया छतरी हाथ में लटकाए वो सवेरे ही चल दिया। भाभी ससुराल में घुसते ही वहां कोलाहल सा मच गया। अंत में यथा समय कंपित हृदय को झाड़ पोंछकर, रंग वंग कर, जूड़े में गोटा आदि लगाकर, एक पतली रंगीन साड़ी में लपेटकर उसे भावी पति के सामने लाया गया। आगंतुका एक कोने में लगभग घुटनों तक माथा झुकाए चुपचाप जड़ वस्तु सी बैठी रही और उसके पीछे धैर्य बंधाए रखने के लिए खड़ी एक अधेर अवस्था की दासी। उसका एक भाई जो कि अभी बच्चा ही था, अपने परिवार में अनाधिकार प्रवेश करने वाले इस नए व्यक्ति की पगड़ी, घड़ी की चैन और उठती हुई मूछों की ओर बड़े ध्यान से टकटकी लगाए देखने लगा। अपूर्व ने कुछ देर मूछों पर हाथ फेरने के बाद अंत में गंभीरता के साथ पूछा, तुम क्या पढ़ती हो? आभूषणों के भार से दबी हुई लज्जा की गठरी में से उसे अपने प्रश्न का कोई भी उत्तर नहीं मिला।
दो चार बार पूछे जाने और अधेड़ दासी द्वारा पीठ पर बारंबार धैर्य की थपकियाँ पड़ने के बाद लड़की ने बहुत ही धीमे स्वर में शीघ्रता के साथ एक ही सांस में कहकर छुट्टी पा ली। कन्या बोधिनी, दूसरा भाग, व्याकरण सार, भूगोल, अंकगणित और भारत का इतिहास। इतने में बाहर किसी की तेज चलने की धम धम की आवाज़ सुनाई दी और दूसरे ही क्षण दौड़ती, हाँफती और पीठ पर केशों को हिलाती हुई मृगमयी वहाँ पर आ धमकी। उसने अपूर्व की ओर आँख उठाकर देखा तक नहीं। सीधी उस भावु वधु के भाई राखाल के पास पहुँची और उसके कोमल हाथ को पकड़कर खींचना शुरू कर दिया। राखाल उस समय भावु वधु को देखने में लीन था। वहाँ से वो किसी भी तरह टस से मस नहीं हुआ। दासी अपने संयत कंठ की मृदुता की भरसक रक्षा करती हुई यथासाध्य तीव्रता के साथ मृगमयी को धिक्कारने लगी। अपूर्व अपनी सारी की सारी मौनता और यश को एकत्रित करके पगड़ी बंधे माथे को ऊँचा करके बैठा रहा और उधर के पास लटकती हुई घड़ी की चैन को हिलाने लगा। अंत में मृगमयी ने जब देखा कि उसका साथी किसी भी तरह विचलित नहीं हो रहा तो उसने उसकी कमर पर ज़ोर का मुक्का जमा दिया और लगे हाथों भावी वधु के माथे का अवगुंठन उखाड़कर वो आंधी के वेग के समान जिस प्रकार आई थी, उसी प्रकार भाग गई। दासी मन मारकर रह गई और भीतर ही भीतर घुमड़कर गरजने लगी। राखाल अचानक अवगुंठन के हट जाने से एकाएक खिलखिला पड़ा। इस खुशी में कमर पर पड़े मुक्के की चोट को भी उसने महसूस नहीं किया। कारण, ऐसा लेन देन अक्सर हुआ ही करता था। इससे किसी प्रकार की आज नवीनता नहीं थी। इसके लिए एक दृष्टांत ही बहुत है। एक दिन की बात है, मृगमयी के केश तब पीठ तक बढ़े थे। राखाल ने अचानक पीछे से आकर कैंची से उसके बाल काट दिए। इस पर मृगमयी को बहुत क्रोध आया और उसने चट से राखाल के हाथ से कैंची छीनकर अपने शेष केश बड़ी निर्दयता से कतर कतर कर उसके मुँह पर दे मारे। मृगमयी के घुंघराले केशों के गुच्छे डाली से गिरे हुए काले अंगूरों के गुच्छों की तरह धरा पर गिर पड़े। इन दोनों में शुरू से ही इस प्रकार की प्रणाली प्रचलित थी। इसके बाद वो शांत सभा अधिक देर तक न चल सकी। गठरी सी बनी भावी वधु अपने को बड़ी कठिनता से लंबी बनाकर दासी के साथ घर के भीतर चली गई। अपूर्व अपनी मूछों पर हाथ फेरता हुआ उठ खड़ा हुआ।
बाहर जाकर देखा कि उसका बढ़िया नया जूता वहां से गायब है। बहुत प्रयत्न करने पर भी इस बात का पता नहीं लगा कि जूते कौन ले गया और कहाँ गए। घर वाले सभी बड़े परेशान से हुए और अपराधी के नाम पर अब शब्दों की बौछार होने लगी। जब किसी भी प्रकार जूतों का पता नहीं लगा तो अंत में विवश होकर घर के मालिक की फटी पुरानी ढीली चट्टी पहनकर पतलून पगड़ी से सुसज्जित अपूर्व गांव के कीचड़ वाले रास्ते को बहुत सावधानी के साथ पार करता हुआ घर की ओर चल दिया। तालाब के किनारे सुनसान पथ पर पहुंचते ही सहसा फिर उसे वही जोर का परिहासात्मक स्वर सुनाई दिया, मानो वृक्ष और पल्लवों की ओट में से कौतुक प्रिया वन देवी ही अपूर्व की उन पुरानी चट्टियों को देखकर एकाएक हंस पड़ी हो। अपूर्व कुछ लज्जित सा होकर ठिठक गया और इधर उधर दृष्टि फेंक कर देखने लगा। इतने में सघन झाड़ियों में से निकलकर किसी निर्लज्ज अपराधी ने उसके सामने नए जूते रख दिए और चट से बाहर जाने के लिए उद्यत हुई कि अपूर्व ने उसके दोनों हाथ पकड़कर अपनी कैद में ले लिया। मृगमयी ने यथाशक्ति टेढ़ी तिरछी होकर पूरी शक्ति का प्रयोग करके भागने का बहुत प्रयत्न किया, लेकिन सब व्यर्थ। घुंघराले केशों से घिरे हुए उसके गोल मटोल चेहरे पर सूर्य की किरणें वृक्षों की डालियों और पल्लवों में छन छन कर पड़ने लगी। कौतूहलता से वशीभूत होकर कोई पथिक जिस प्रकार दिवाकर की किरणों से चमकती हुई स्वच्छ चंचल निर्झरणी की ओर झुककर टकटकी लगाए उसकी तली को देखता रहता है, ठीक उसी तरह अपूर्व ने मृगमयी के ऊपर उठे चेहरे पर तनिक झुककर उसकी खंजन सी चंचल आंखों के भीतर गहरी दृष्टि फेंक कर देखा और फिर बहुत धीमे से उसे अपनी मुट्ठियों के बंधन से मुक्त कर दिया। अपूर्व क्रोधित मुद्रा में मृगमयी को पकड़कर मारता तो उसे तनिक भी अचंभा ना होता, किंतु इस प्रकार सुनसान पथ में इस अनोखी सजा का वो कुछ अर्थ ही न समझ सके। नर्तन करती हुई प्रकृति नटी के नुपुरों की झंकार की भांति फिर वही हास्य ध्वनि उस नीरव पथ में गूंज उठी और चिंतातुर अपूर्व धीरे धीरे पग उठाता हुआ घर की ओर चल दिया। अपूर्व उस दिन अनेक प्रकार के बहाने बना बनाकर ना तो घर के अंदर गया और ना माँ से भेंट की। किसी के यहाँ भोज का निमंत्रण था, वहीं खा आया। अपूर्व जैसा पढ़ा लिखा और भावुक नवयुवक एक मामूली पढ़ी लिखी लड़की के मुकाबले अपने छिपे हुए गौरव का बखान करने और उसे आंतरिक महत्ता का पूर्ण परिचय देने के लिए क्यों इतना आतुर हो उठा, यह समझना बहुत कठिन है। एक निरी गांव की चंचल बाला ने उसे मामूली नवयुवक समझ ही लिया तो क्या हो गया? और उसने पल भर के लिए अपूर्व का परिहास करके और फिर उसके अस्तित्व को किसी ताक पर रखकर राखाल नाम के अबोध बच्चे के साथ खेलने के लिए इच्छा प्रकट की तो उसमें अपूर्व का बिगड़ ही क्या गया? इन बच्चों के सामने उसे प्रमाणित करने की आवश्यकता ही क्या है कि वो विश्वदीप मासिक पत्र में पुस्तकों की समालोचना लिखा करता है। और उसने सूटकेस में एसेंस, जूते, रूबीनी के कैम्फर, पत्र लिखने के रंगीन कागज और हारमोनियम शिक्षा पुस्तक के साथ एक पूरी लिखी हुई प्रेस कॉपी यामिनी के गर्भ में भावी उषा की तरह प्रज्वलित होने की राह देख रही है। पर मन को समझना कठिन है। कम से कम इस देहाती चंचल लड़की के सामने श्री अपूर्व कुमार बीए हार मानने के लिए किसी प्रकार भी तैयार नहीं। संध्या को अपूर्व जब घर के भीतर पहुंचा तो उसकी मां ने पूछा, क्यों रे, लड़की देखाया, कैसी है, पसंद है ना? अपूर्व ने कुछ लजाते हुए उत्तर दिया, हाँ, देख तो आया माँ, उनमें से मुझे एक ही लड़की पसंद है। माँ ने तनिक कुछ आश्चर्यचकित स्वर में पूछा, तूने कितनी लड़कियां देखी थी वहां? अंत में दो चार प्रश्नोत्तर के बाद माँ को मालूम हुआ कि उसके लड़के ने पड़ोसिन शारदा की लड़की मृगमयी पसंद की है। इतना पढ़ लिख कर भी यह पसंद। परिणाम यह निकला कि कमबख्त अड़ियल टट्टू की तरह गर्दन टेढ़ी करके कुछ पीछे को उठकर कह बैठी, मैं ब्याह नहीं करूंगी, जाओ। इस पर भी उसे ब्याह करना ही पड़ा। उसके बाद अध्ययन शुरू हुआ। अपूर्व की मां के घर जाकर एक ही रात में मृगमयी की अपनी सारी दुनिया ने बेड़ियां पहन ली। सास ने वधू का सुधार करना आरंभ कर दिया। बहुत ही कठोर मुद्रा बनाकर उसे बोली, देखो बेटी, अब तुम नन्ही बच्ची नहीं रही, हमारे घर में ऐसी बेहयाई नहीं चल सकेगी। सास ने यह बात जिस भाव से कही, मृगमयी ठीक उसे उसी रूप में ना समझ सकी। उसने विचारा कि इस घर में यदि ना चले तो शायद कहीं दूसरी जगह जाना पड़ेगा। मध्याह्न के बाद वो घर में नहीं दिखाई दी। कहाँ गई, कहाँ गई, शोर मच गया। ढूंढ शुरू हुई। अंत में विश्वासघातक राखाल ने उसके गुप्त स्थान का पता बताकर उसे कैद करवा ही दिया।
वो बड़ वृक्ष के नीचे श्री राधाकांत जी के टूटे रथ में जाकर छिप गई थी। सभी के सामने माँ ने और पास पड़ोस की गृह स्त्रियों ने उसे कितना डांटा फटकारा और लज्जित किया। इसकी कल्पना स्वयं आप ही बना लें तो अच्छा हो। रात्रि को खूब घनघोर घटाएं छा गई और रिमझिम रिमझिम में बरसने लगा। अपूर्व ने धीरे से मृगमयी के पास शैया पर जाकर उसके कान में धीमे स्वर में कहा, मृगमयी, क्या तुम मुझे प्यार नहीं करती? मृगमयी ने तत्काल ही कड़क उत्तर दिया, नहीं, मैं तुम्हारे से हरगिज प्यार नहीं कर सकती। मानो उसने सारे गुस्से की पोटली अपूर्व के माथे पर दे मारी। अपूर्व ने खिन्न स्वर में पूछा, क्यों? मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? इस दोष की संतोषजनक कैफियत देना तो कठिन है। अपूर्व ने मन ही मन कहा, इस विद्रोह मन को जैसे भी बने वश में करना ही होगा। अगले रोज सास ने मृगमयी में विद्रोह भाव के सब लक्षण देखकर उसे अंदर के कोठे में बंद कर दिया। पिंजड़े में फंसी नई चिड़िया की तरह पहले तो वो कोठे के अंदर फड़फड़ाती रही। अंत में जब कहीं से भी भागने का कोई मार्ग दिखाई नहीं दिया तो हताश क्रोध से उन्मत्त हो बिछौने की चादर की दांत से धज्जियां उड़ा दी और धरा पर औंधी गिर पड़ी और मन ही मन पिता की याद करके रोने चिल्लाने लगी। ठीक इस समय धीरे से कोई उसके समीप आकर बैठ गया। बड़े स्नेह से उसके धूल धूसरित केशों को कपोलों पर से एक ओर हटा देने का प्रयत्न करने लगा। मृगमयी ने बड़े जोर से अपना सिर हिलाकर उसका हाथ हटा दिया। अपूर्व ने उसके कानों के पास अपना मुंह ले जाकर बहुत ही कोमल स्वर में कहा, मैंने चुपके से द्वार खोल दिया है, चलो अपने पीछे के बगीचे में आ जाएं। मृगमयी ने जोर से सिर हिलाते हुए कहा, नहीं। अपूर्व ने उसकी ठोड़ी पकड़कर उसका मुंह ऊपर को उठाना चाहा और बोला, एक बार देखो तो सही कौन आया है। राखाल धरा पर औंधी लेटी हुई मृगमयी को घूरता हुआ हतबुद्धि ही द्वार पर खड़ा था। मृगमयी ने बिना मुंह उठाए ही अपूर्व का हाथ झटक कर अलग कर दिया। अपूर्व ने कहा, देखो राखाल तुम्हारे साथ खेलने आया है, इसके साथ खेलने नहीं जाओगी? उसने कुपित स्वर में कहा, नहीं। राखाल ने भी देखा कि मामला कुछ संगीन है। वो किसी प्रकार वहां से निकल जान बचाकर भाग गया। अपूर्व चुपचाप बैठा रहा। अब मृगमयी अश्रु बहाकर सो गई। तब वो चुपके से उठा और द्वार की सांकल चढ़ा, दबे पांव वहां से चल दिया।
इसके अगले ही रोज मृगमयी के पिता की एक चिट्ठी मिली। उसमें उन्होंने प्राण प्यारी बेटी मृगमयी के ब्याह में न आने के कारण विलाप करके अंत में नव दंपति को शुभ आशीष दिया था। मृगमयी ने सास माँ के पास जाकर कहा, मैं पिताजी के पास जाऊंगी। सास माँ ने अनायास ही वधू की इस असंभव प्रार्थना को सुनकर उसे फटकार दिया। बोली, पिता का कहीं ठौर ठिकाना भी है कि ऐसे ही पिताजी के पास जाएगी? तेरा तो हर काम दुनिया से निराला है, लाड़ मुझे पसंद नहीं। वधू ने कोई उत्तर नहीं दिया। अपने कमरे में जाकर उसने भीतर से द्वार बंद कर लिया और बिल्कुल निराश मानव जिस प्रकार देवी देवताओं से प्रार्थना करता है उस तरह वो कहने लगी, पिताजी तुम मुझे ले जाओ यहाँ से, यहाँ मेरा कोई नहीं है, मैं यहाँ जीवित ना रह सकूंगी। अधिक रात चले जाने पर जब उसके पति निद्रा में खो गए तब वो चुपके से द्वार खोलकर बाहर चल दी। वास्तव में बीच बीच में मेघों के गर्जन सुनाई देते थे, फिर भी बिजली की रोशनी में रास्ता दिखाई देने लायक काफी रोशनी थी। पिताजी के पास जाने के लिए कौन से रास्ते को पकड़ना चाहिए, मृगमयी को कुछ भी पता ना था। उसे तो केवल इतना ही विश्वास था कि जिस रास्ते में पत्रवाहक डाक लेकर जाते हैं उसी मार्ग से दुनिया के किसी भी ठिकाने पर पहुंचा जा सकता है। मृगमयी भी उसी रास्ते पर चलती रही। चलते चलते उसके शरीर का चूरा हो गया। रात्रि का लगभग अंतिम पहर भी खत्म हो चला। सुनसान वन में जबकि दो चार पक्षी पंख हिला हिलाकर अनिश्चित स्वर में बोलना चाहते थे और समय का पूर्ण निर्णय न कर सकने के कारण दुविधा में फंस चुप रह जाते थे, उस समय मृगमयी सड़क के किनारे नदी के तट पर के बाजार में पहुंची। इसके बाद वो विचार कर रही थी कि अब किस ओर चलना चाहिए। इतने में उसे परिचित झमझम शब्द सुनाई दिया। थोड़ी देर में कंधे पर चिट्ठियों का थैला लटकाए हाँफता हुआ पत्रवाहक खट आ पहुंचा। मृगमयी जल्दी से उसके पास जाकर करुण स्वर में बोली, कुशीगंज में पिताजी के पास जाऊंगी, तुम मुझे साथ ले चलो ना। उसने उत्तर दिया, कुशीगंज कहाँ है इसका मुझे नहीं मालूम। छोटा सा उत्तर देकर वो घाट पर जा पहुंचा और घाट पर बंधी हुई डाक की नौका में बैठकर नाविक को जगाकर नौका खुलवा दी। उस समय उसे किसी पर दया करने या पूछताछ करने की फुर्सत नहीं थी। देखते देखते बाजार और घाट सजग हो गए। मृगमयी ने घाट पर पहुंचकर एक नाविक से कहा, मुझे कुशीगंज पहुंचा सकोगे? उस नाविक के उत्तर देने से पहले ही बगल की नौका पर से कोई बोल उठा, अरे कौन है? मृगी बिटिया, तू यहाँ कैसे आई?
मृगमयी ने व्यग्रता से उत्तर दिया, बनमाली, मैं पिताजी के पास कुशीगंज जाऊंगी, तू अपनी नौका पर मुझे ले चल। बनमाली उसके गांव का ही नाविक था। वो उस उच्छृंखल मानवी को भली भांति पहचानता था। उसने पूछा, बाबूजी के पास जाएगी बिटिया? बड़ी अच्छी बात है, चल मैं तुझे पहुंचा दूं। मृगमयी नौका पर जा बैठी। नाविक ने नौका छोड़ दी। मेघों ने अश्रु बहाना शुरू कर दिया। सावन भादों के समान पूरी चढ़ी हुई नदी के थपेड़े नौका को जोर से हिलाने लगे। मृगमयी का सारा शरीर थकावट और नींद के मारे टूटने सा लगा। आंखें नींद से बोझिल हो गईं और वो आंचल बिछाकर लेट रही। और लेटते ही वो चंचल नवयौवना नदी के हिंडोले में प्रकृति की स्नेह छाया में पालित शिशु की तरह बेधड़क सो गई। आंख खुली तो देखा कि वो अपनी ससुराल में पड़ी सो रही है। उसे जगते देख मेहरी बड़बड़ाने लगी। उसका बड़बड़ाना सुनकर सासू माँ भी आ पहुंची और जो मन में आया वह कहा। मृगमयी आंखें फाड़ फाड़ कर शांत हो उनके मुख की ओर देखती रही। अंत में सास माँ ने भी जब उसके पिता की शिक्षा पर व्यंग करना शुरू कर दिया, तब मृगमयी ने जल्दी से उठ बगल की कोठरी में घुसकर अंदर से द्वार बंद कर लिया। अपूर्व ने लाज को बिल्कुल ही ताक पर रखकर माँ से कहा, माँ, वधू को दो चार दिन के लिए उसके घर ही भेज देने में कोई हर्ज की बात नहीं। माँ ने अपूर्व को बुरी तरह आड़े हाथों लिया। बोली, नपूते, दुनिया में इतनी लड़कियां होते हुए भी ना जाने कहाँ से छांट छांट के ऐसी हड़जाल को मेरी छाती पर डाल दिया। इस प्रकार के कटु शब्द अपूर्व को निर्दोष होते हुए भी सुनने पड़े। उस रोज सारे दिन घर के बाहर बूंदाबांदी और अंदर अश्रु की वर्षा होती रही। अगले रोज अर्धरात्रि को अपूर्व ने मृगमयी को धीरे से जाकर पूछा, मृगमयी, क्या तुम अपने पिताजी के पास जाना चाहती हो? मृगमयी ने चौंक कर जल्दी से अपूर्व का हाथ पकड़कर कृतज्ञ कंठ से उत्तर दिया, हाँ। तब अपूर्व ने चुपके से कहा, तो चलो हम दोनों चोरी चोरी भाग चलें, मैंने घाट पर नौका प्रबंध कर रखा है। मृगमयी ने इस बार कृतज्ञ दृष्टि से अपूर्व की ओर देखा और उसके बाद तत्काल ही उठ कपड़े बदल चलने के लिए उद्यत हो गई। अपूर्व ने मां को किसी प्रकार की फिक्र न हो इसलिए एक पत्र लिखकर रख दिया और रात्रि के नीरव पहर में घर से निकल पड़े। मृगमयी ने उस नीरव और शांत अंधेरी में पहली ही बार अपने मन से पूर्ण अवस्था एवं विश्वास के साथ पति का हाथ पकड़ा। उसके अपने ही हृदय का उद्वेग उस स्पर्श मात्र से अपूर्व की नसों में भी संचारित होने लगा।
नौका उसी रात्रि के नीरव पहर में वहां से चल दी। अकस्मात खुशी के होते हुए भी मृगमयी को बहुत जल्दी ही नींद ने आ दबाया। अगले रोज आनंद ही आनंद था। दोनों ओर कितने ही बाजार, खेत और जंगल दिखाई दे रहे थे। इधर उधर कितनी ही नौकाएं आ जा रही थीं। मृगमयी उन्हें देखकर पूछने लगी, उस नौका पर क्या है? ये लोग कहाँ से आ रहे हैं? इस स्थान को क्या कहते हैं? ये सवाल ऐसे पेचीदा थे जो अपूर्व ने कभी कॉलेज की किताबों में कहीं नहीं पढ़े थे और उसके कलकत्ता जैसी महानगरी के तजुर्बे के बाहर थे। फिर भी उसके मन को संतुष्ट करने के लिए जो भी उत्तर दिए थे वे सब मृगमयी को बहुत अच्छे लगे थे। दूसरी संध्या को नौका कुशीगंज के घाट पर जा लगी। पास में ही टीन के एक छोटे से झोंपड़े में मैली सी धोती बांधे, कांच की भद्दी लालटेन जला, छोटे से डेस्क पर एक चमड़े की जिल्द वाला बड़ा सा रजिस्टर रखकर नंगे बदन स्टूल पर बैठे ईशान चंद्र कुछ लिख पढ़ रहे थे। इसी समय इस नव दंपत्ति ने झोंपड़े में प्रवेश किया। मृगमयी ने पुकारा, पिताजी। उस झोंपड़े में आज तक ऐसी मृदु ध्वनि इस प्रकार से पहले और कभी नहीं सुनाई दी थी। ईशान के नेत्रों से टप टप आंसू गिरने लगे। उस समय वे निश्चय ना कर सके कि उन्हें क्या करना चाहिए। उनकी बिटिया और दामाद मानो साम्राज्य के युवराज और युवराज्ञी हैं। यहाँ पटसन के ढेर के बीच में उनके बैठने लायक स्थान कैसे बनाया जा सकता है? इसी के निर्णय हेतु उनकी भटकती हुई बुद्धि और भी भटक गई। और खाने पीने का प्रबंध, यह भी दूसरी चिंता की बात थी। निर्धन बाबू अपने हाथ से दाल भात पकाकर किसी प्रकार पेट भर लेता है, पर आज इस खुशी के अवसर पर क्या खिलाए और क्या करे? मृगमयी पिता को असमंजस में देखकर फौरन बोली, पिताजी, आज हम सब मिलकर रसोई तैयार करेंगे। अपूर्व ने इस नवीन प्रस्ताव पर उत्साह प्रकट किया। उस छोटी सी झोपड़ी में स्थान की कमी, आदमी की कमी और अन्न की बहुत कमी थी, लेकिन छोटे से छिद्र में से जिस प्रकार फव्वारा चौगुने वेग से छूटता है, उसी प्रकार निर्धनता के सूक्ष्म सुराग से खुशी का फव्वारा तीव्रता से छूटने लगा। इसी प्रकार तीन दिन बीत गए। दोनों समय नियमित रूप से स्टीमर आता, यात्रियों का आना जाना और शोरगुल सुनाई देता था, लेकिन संध्या के समय नदी का तट बिल्कुल सुनसान हो जाता था। तब अपूर्व एक अनोखी स्वतंत्रता का अनुभव किया करता था। तीनों मिलकर कहीं-कहीं रसोई तैयार किया करते थे।
उसके बाद नई नई चूड़ियों से भरे हाथों से उसका परोसा जाना, श्वसुर और जमाता का सम्मिलित रूप से भोजन करना और नई गृहिणी के भोजन की त्रुटियों पर परिहास किया जाना, इस पर मृगमयी का अभिमान करना, इन सब बातों से सबका मन पुलकित हो उठता था। अंत में अपूर्व ने कहा कि अब अधिक दिन ठहरना उचित नहीं। मृगमयी ने कुछ और दिन ठहरने की प्रार्थना की, लेकिन ईशान बाबू ने कहा, नहीं, अब नहीं। विदा बेला पर बिटिया को छाती से लगा, उसके माथे पर स्नेह सिंचित हाथ को रखकर अश्रु मिश्रित स्वर में ईशान चंद्र ने कहा, बिटिया, तू अपनी ससुराल में ज्योति जगाना, लक्ष्मी बनकर रहना, जिससे मेरी भी नूह में कोई दोष ना निकाल सके। मृगमयी अश्रु बहाती हुई अपने पति के साथ विदा हो गई और ईशान बाबू अपनी उसी झोंपड़ी में लौटकर उसी पुराने नियम के अनुसार माल तोलकर दिन पर दिन और मास पर मास बिताने लगे। दोनों अपराधियों की युगल जोड़ी अब घर पहुंची तो मां गंभीर बनी रही, किसी से कुछ बात नहीं की। मां की ओर से किसी के व्यवहार में कोई दोष ही प्रदर्शित नहीं किया गया कि जिसकी सफाई के लिए दोनों में से कोई कुछ प्रयत्न करता। इस शांत अभियोग ने, इस मूक अभियान ने पर्वत की तरह सारी गृहस्थी को अटल होकर दबा रखा। जब यह सहन शक्ति से बाहर की बात हो गई तो अपूर्व ने कहा, माँ, कॉलेज खुल गया है, अब मुझे कानून पढ़ने जाना है। माँ ने कुछ उदासीनता प्रकट करते हुए कहा, बहू का क्या करोगे? अपूर्व ने कहा, यहीं रहेगी। माँ ने उत्तर दिया, ना बेटा, यहाँ पर उसकी ज़रूरत नहीं, उसे तुम अपने साथ ही लेते जाओ। अपूर्व ने अभिमान पीड़ित स्वर में कहा, जैसी इच्छा। कलकत्ता लौटने की तैयारी माँ करने लगी। लौटने के एक दिन पहले रात को अपूर्व जब अपने कमरे में विश्राम के लिए गया तो देखा कि मृगमयी शैया पर पड़ी रो रही है। अनायास ही उसके हृदय को चोट पहुंची। व्यथित स्वर में बोला, मृगमयी, मेरे साथ महानगरी चलने को मन नहीं चाहता क्या? मृगमयी ने उत्तर दिया, नहीं। अपूर्व ने पुनः पूछा, क्या तुम मुझसे प्रेम नहीं करती? इस प्रश्न का कुछ भी उत्तर ना मिला। विशेषतया इस प्रकार के प्रश्न का उत्तर बहुत ही सरल हुआ करता है, किंतु कभी-कभी इसके अंदर मनस्तर की इतनी जटिलता होती है कि कन्या से ठीक वैसे उत्तर की आशा नहीं की जा सकती। अपूर्व ने प्रश्न किया, राखाल को छोड़कर यहां से चलने की इच्छा नहीं होती है क्या?
मृगमयी ने बड़ी सुगमता से उत्तर दिया, हाँ। इसे सुनकर बीए पास अपूर्व के हृदय में सुई के बराबर बालक राखाल की ओर से ईर्ष्या का अंकुर उठ खड़ा हुआ। बोला, बहुत दिनों तक गांव नहीं लौट सकूंगा, शायद दो ढाई साल या इससे भी अधिक समय लग जाए। इसके विषय में कुछ ना कहकर मृगमयी बोली, वापस आते समय राखाल के लिए एक बढ़िया सा राजस का चाकू लेते आना। अपूर्व लेटे हुए थे। तनिक उठकर बोला, तो तुम यहीं रहोगी? मृगमयी ने उत्तर दिया, हाँ, अपनी माँ के पास जाकर रहूंगी। अपूर्व ने ठंडी सी उच्छ्वास छोड़ी। बोला, अच्छा वहीं रहना। अब जब तक बुलाने की चिट्ठी नहीं लिखोगी मैं नहीं आऊंगा। अब तो खुश हो ना? मृगमयी ने इस प्रश्न का उत्तर देना व्यर्थ समझा और सोने लगी। किंतु अपूर्व को नींद नहीं आई। तकिया ऊंचा किए उसके सहारे बैठा रहा। रात्रि के अंतिम पहर में सहसा चंद्रमा दिखाई दिया और उसकी चांदनी बिस्तर पर आकर फैल गई। अपूर्व ने उस रोशनी में मृगमयी के चेहरे की ओर देखा। देखते देखते उसे ऐसा महसूस हुआ कि रूप कथा की शहजादी को किसी ने चांदी की छड़ी छुआकर अचेत कर दिया हो। एक बार फिर सोने की छड़ी छुआते ही इस सोती हुई आत्मा को जगाकर उससे बदली की जा सकती है। चांदी की छड़ी परिहास है और सोने की छड़ी कुंदन। भोर से पहले ही अपूर्व ने मृगमयी को जगा दिया। बोला, मृगमयी, मेरे चलने का समय आ गया है, चलो मैं तुम्हारी माँ के पास छोड़ आऊं। मृगमयी बिस्तर से उठकर चलने के लिए तैयार हो गई। अपूर्व ने उसके दोनों हाथों को हाथों में लेकर कहा, अब एक विनती और है। मैंने कितने ही अवसरों पर तुम्हारी सहायता की है। आज परदेश जाते समय तुम मुझे उसका इनाम दे सकोगी? मृगमयी ने आश्चर्य के साथ पूछा, क्या? अपूर्व ने कहा, स्वेच्छा से केवल एक चुंबन दे दो। अपूर्व की इस अनोखी विनती और शांत चेहरे को देखकर मृगमयी हंसने लग गई और बड़ी कठिनाई से हंसी को रोककर वो चुंबन देने के लिए आगे बढ़ी। अपूर्व के मुंह के पास मुंह ले जाकर उससे ना रहा गया, खिलखिलाकर हंस पड़ी। इस प्रकार दो बार किया और अंत में शांत होकर आंचल से मुंह ढककर हंसने लगी। जब कुछ ना बन पड़ा तब अपूर्व ने डांटने के बहाने उसके कान खींच लिए। अपूर्व ने भी बड़ी भारी प्रतिज्ञा कर रखी थी कि वो जबरदस्ती से कभी भी मृगमयी से कुछ नहीं लेगा, क्योंकि इसमें वो अपना अपमान समझता था। उसकी इच्छा थी कि देवताओं के समान सगौरव रहकर स्वेच्छा से भेंट किए हुए उपहार को पाए और अपने हाथ से उठाकर कुछ भी ना ले।
मृगमयी फिर ना हंसी। अपूर्व उसे उषा की प्रथम किरणों में निर्जन पथ से उसकी माँ के घर छोड़ आया। फिर लौटकर माँ से बोला, माँ, बहुत सोच विचार कर इस निर्णय पर पहुंचा कि वधू को कलकत्ता ले जाने से पढ़ाई में बहुत नुकसान होगा और फिर उसकी वहां कोई साथिन भी तो नहीं है। तुम तो उसको अपने पास रखना नहीं चाहती, इसलिए मैं उसे उसके घर छोड़ आया हूं। इस प्रकार गर्व के चूर्ण में ही माँ पुत्र का विच्छेद हुआ। माँ के घर पहुंचकर मृगमयी को पता लगा कि अब यहाँ उसका किसी प्रकार मन ही नहीं लगता है। उस घर में जाने कौन सा परिवर्तन आ गया है कि समय काटे नहीं कटता। क्या करे, कहाँ जाए, किससे मिले, उसकी कुछ भी समझ में नहीं आया। थोड़े ही दिनों में मृगमयी को कुछ ऐसा लगने लगा कि घर बार और गांव भर में कोई आदमी ही नहीं है। अब कलकत्ता जाने को उसका मन इतना आतुर क्यों है? पहले ऐसा क्यों नहीं था? यह उलझन उसकी समझ में नहीं आई। उसने वृक्ष के शुष्क पत्ते के समान ही डंठल से गिरे हुए उस अतीत जीवन को आज अपनी इच्छा से अनायास ही दूर फेंक दिया। प्राचीन कथाओं से सुना जाता है कि पहले निपुण अस्त्रकार ऐसी बारीक खड़ग बना सकते थे कि जिससे आदमी को काटकर दो टुकड़े कर देने पर भी उसे मालूम नहीं पड़ता, और जब उसे हिलाया जाता था तो उसके दो टुकड़े हो जाते थे। विधाता की खड्ग ऐसी ही सूक्ष्म है कि कब उन्होंने मृगमयी के बचपन और जवानी के बीच वार किया वो जान ही न सकी। आज ना जाने कैसे तनिक हिल जाने से उसका बचपना जवानी से अलग जा गिरा और तब वो आश्चर्यचकित होकर देखती ही रह गई। मायके में उसकी वह चिर परिचित कोठरी उसे अपनी नहीं मालूम पड़ी। जो मृगमयी वहां काम करती थी, अब मालूम हुआ कि यहाँ रही ही नहीं। अब उसके हृदय की सारी स्मृति एक दूसरे ही घर में, दूसरे ही कमरे में, दूसरी ही शैया के आसपास गूंजती हुई उड़ने लगी। मृगमयी अब बाहर नहीं दिखाई पड़ती। उसकी हास्य ध्वनि अंदर ही घुटकर रह जाती। उसका बचपन का साथी राखाल तो उसे देखकर त्रस्त हो भाग जाता। खेल कूद की बात तो अब उनके मन में ही नहीं आती। मृगमयी ने अपनी माँ से कहा, माँ, मुझे सास माँ के घर ले चल। उधर कलकत्ते जाते समय बेटे की उदासीनता को याद करके माँ का हृदय विदीर्ण हो रहा था। क्रोध में आकर वधू को वो अपनी ससुराल छोड़ आया। यह बात उसके मन में सुई की तरह चुभने लगी थी।
इतने में एक दिन अवगुंठन डाले मृगमयी आ पहुंची। चेहरा उसका मुरझा सा गया था और उसने सास माँ के चरणों का स्पर्श किया। आशीष देने के स्थान पर सास माँ की आंखों में अश्रु भर आए और उसी क्षण मृगमयी को उठाकर जलते हुए कलेजे से लगा लिया। उसी क्षण दोनों का मिलाप हो गया। मृगमयी के चेहरे की ओर निहार कर सास माँ को बड़ा आश्चर्य हुआ। अब वो पहली मृगमयी नहीं रही थी। ऐसा परिवर्तन तो कतिपय सबके लिए संभव नहीं। ऐसे परिवर्तनों के लिए बड़ी ताकत की आवश्यकता होती है। सास माँ ने बहुत सोच समझकर निश्चय किया था कि वधू के सारे दोषों को धीरे धीरे से सुधारेगी, किंतु यहाँ तो पहले से ही किसी विशेष सुधारक ने उसे नवजीवन दे डाला था। अब वधू ने सास माँ को अच्छी तरह पहचान लिया था और सास माँ ने उसको। मृगमयी के हृदय में आषाढ़ माह के सजल मेघों के समान अश्रुओं से पूर्ण गर्व उमड़ने लगा। उस गर्व से उसकी बड़ी बड़ी आंखों की छायादार घनी पलकों पर और भी गहरा आवरण डाल दिया। वो मन ही मन अपूर्व से कहने लगी, मैं अब तक अपने को ना समझ सकी तो ना सही, पर तुमने मुझे क्यों नहीं समझने का प्रयत्न किया? तुमने मुझे दंड क्यों नहीं दिया? तुमने अपनी इच्छा के वशीभूत हो क्यों नहीं चलाया? मुझ डायन ने जब तुम्हारे साथ महानगरी चलने को इनकार किया तो तुम मुझे जबरदस्ती पकड़कर क्यों नहीं ले गए? तुमने मेरा कहना क्यों पूरा किया? मेरे हट के आगे क्यों झुके? मेरी अवज्ञा को क्यों सहन किया? इसके उपरांत फिर उसे उस दिन की याद आई। पहले पहल जिस दिन अपूर्व सवेरे तालाब के किनारे सुनसान रास्ते में उसे बंदी बनाकर मुंह से कुछ ना कहकर केवल उसके मुख की ओर निहारता रहा था, उस दिन के उस तालाब की, उस पथ की, वृक्ष के नीचे उस छाया की, भोर की उस सुनहली धूप की, हृदय भार से झुकी हुई उस गहरी चितवन की उसे स्मृति छा गई और सहसा उसका पूरा पूरा अर्थ अब उसकी समझ में आ गया था। इसके उपरांत विदा की बेला पर जिस चुंबन को वो अपूर्व के होठों तक ले जाकर लौटा आई थी, वह अधूरा चुंबन अब मरुमरीचिका के और तृषित मृग की तरह उत्तरोत्तर तीव्रता के साथ उन बीते हुए दिनों की ओर उड़ान भरने लगा, किंतु तृष्णा उसकी किसी प्रकार भी न मिट सकी। अब रह रहकर उसके मन में यही बातें उठा करती, यदि उस समय तू ऐसा करती, उनकी बात का यदि ऐसा उत्तर देती, तब ऐसा करती।
अपूर्व के मस्तिष्क में इस बात का बड़ा दुख रहा कि मृगमयी ने उसे अच्छी तरह पहचाना नहीं, और मृगमयी ने भी आज बैठे बैठे यही सोचा कि उन्होंने उसे क्या समझा होगा, क्या सोचते होंगे। अपूर्व ने उसे पाषाणी, चंचल, उद्दंड, नादान लड़की समझ लिया होगा। लबालब भरे हुए तरलामृत की धारा से अपनी प्रेम तृष्णा मिटाने में उसे समर्थ नवयौवना नहीं जाना। इस वेदना से धिक्कार के मारे लज्जा से वो धरा में धसी जा रही थी और प्रियतम के चुंबन और सुहाग के उस ऋण को वो अपूर्व के तकिए को दे देकर ऋण होने का प्रयत्न करने लगी। इसी प्रकार काफी दिन बीत गए। चलते समय अपूर्व कह गया था, जब तक तुम्हारा पत्र नहीं आएगा तब तक मैं नहीं आऊंगा। मृगमयी इसी बात को याद कर कमरे का द्वार बंद कर एक दिन पत्र लिखने के लिए बैठी। अपूर्व ने जो सुनहरी किरणों के कागज दिए थे उन्हें निकालकर बैठी बैठी विचारने लगी, क्या लिखे। बड़े यत्न के बाद हाथ जमाकर टेढ़ी मेढ़ी रेखाएं अंकित कर, उंगलियों में स्याही पोतकर छोटे बड़े अक्षरों में ऊपर संबोधन बिना किए ही एकदम लिख दिया, तुम मुझे चिट्ठी क्यों नहीं भेजते? तुम कौन हो? घर चले आओ और क्या होना चाहिए? वो सोचकर भी किसी निर्णय पर ना पहुंच सकी। अंत में उसने कुछ विचार कर लिया, अब मुझे चिट्ठी लिखना और कैसे रहते हो सो लिखना। जल्दी आना, सब अच्छी तरह है और कल हमारी काली गाय के बछड़ा हुआ है। इतना लिखकर चिट्ठी लिफाफे में बंद कर दी और फिर हृदय के प्यार से सिंचित शब्दों में लिख दिया, श्रीयुत अपूर्व कुमार राय। प्यार चाहे कितना ही उड़ेला गया हो, किंतु तो भी रेखा सीधी, अक्षर सुंदर और लिखावट सही नहीं हुई। लिफाफे पर नाम के सिवा और कुछ लिखना भी आवश्यक है। मृगमयी इस बात से परिचित न थी। कहीं सास माँ या कोई और न देख ले, इस भय से लिफाफे को विश्वस्त दासी के हाथ डाक में डलवा दिया। कहने की आवश्यकता नहीं कि उस पत्र का कुछ फल नहीं निकला और अपूर्व घर नहीं लौटा। माँ ने देखा कि कॉलेज बंद हो गया, फिर भी अपूर्व घर नहीं आया। सोचा अब भी वो उनसे गुस्से है। मृगमयी ने भी समझ लिया कि अपूर्व उससे गुस्सा कर रहा है और तब वो अपने पत्र की याद करके मारे लज्जा के गढ़ जाने लगी। वह पत्र उसका कितना तुच्छ और छोटा था, उसमें तो कोई बात ही नहीं लिखी गई। उसने अपने मन के भाव तो उसमें लिखे ही नहीं, फिर उनका ही क्या दोष। यह सोच सोच कर वो तीर बिंधे शिकार की तरह भीतर ही भीतर तड़पने लगी।
दासी से उसने बार बार पूछा, उस पत्र को तू डाक में डाल आई थी? दासी ने उसे कितनी ही बार समझाया, हाँ बहू जी, मैं खुद चिट्ठी को डिब्बे में डाल आई हूँ, बाबूजी को वह मिल भी गई होगी। अंत में अपूर्व की माँ ने मृगमयी को पास बुलाकर पूछा, बहू, वो बहुत दिनों से घर नहीं आया, मन चाहता है कि कलकत्ता जाकर उसे देख आऊं, क्या तुम साथ चलोगी? मृगमयी जबान से कुछ ना कह सकी, परंतु स्वीकृति रूप में सिर हिला दिया और अपने कमरे में जाकर तकिए को छाती से लगाकर इधर से उधर करवटें बदलकर हृदय के आवेश को दबाकर हल्की होने का प्रयत्न करने लगी और इसके बाद भावी आशंका के विषय में सोचकर रोने लगी। अपूर्व को सूचित किए बिना ही दोनों उसकी शुभकामना चाहती हुई कलकत्ता को चल दी। अपूर्व की माँ कलकत्ते में अपने दामाद के यहाँ ठहरी। उस दिन संध्या को अपूर्व मृगमयी के पत्र की आस छोड़कर और वचन को भंग करके स्वयं ही पत्र लिखने के लिए बैठा था। तभी उसे जीजाजी का पत्र मिला कि तुम्हारी माँ आई हैं, जल्दी आकर मिलो और रात को भोजन यहीं करना, समाचार सब ठीक है। इतना पढ़ने पर भी उसका मन किसी अमंगल सूचना की आशंका कर घबरा उठा। वो तुरंत ही कपड़े बदल जीजाजी के घर की ओर चल दिया। मिलते ही उसने माँ से पूछा, माँ, सब मंगल तो है? माँ ने कहा, सब देवी की कृपा है। छुट्टियों में तू घर क्यों नहीं आया, इसीलिए मैं तुझे लेने आई हूँ। अपूर्व ने कहा, मेरे लिए इतनी तकलीफ उठाने की क्या जरूरत थी माँ, मैं तो कानून की परीक्षा के कारण। ब्यालू करते समय दीदी ने पूछा, भैया, उस समय भाभी को तुम साथ ही क्यों नहीं लेते आए? भैया ने गंभीरता के साथ कहा, कानून की पढ़ाई थी दीदी। जीजा ने हंसकर कहा, यह सब तो बहाना है, असल में हमारे डर से लाने की हिम्मत नहीं पड़ी। दीदी बोली, बड़े डरपोक निकले भैया, कहीं इस डर से बुखार तो नहीं चढ़ा? इस तरह हंसी मजाक चलने लगा, परंतु अपूर्व वैसे ही उदासीन बना रहा। माँ जब कलकत्ते आई तब मृगमयी भी चाहती तो वो भी कलकत्ते आ सकती थी। पाषाणी कहीं की। इस प्रकार सोचते सोचते उसे सारा मानव जीवन व्यर्थ सा प्रतीत होने लगा। ब्यालू के बाद बड़े जोर की आंधी आई और बहुत तेज वर्षा होने लगी। दीदी ने कहा, भैया आज यहीं रह जाओ। अपूर्व ने कहा, नहीं दीदी, मुझे जाना ही होगा, बहुत सा काम पड़ा है। जीजा ने कहा, ऐसी रात में तुम्हें क्या काम है? एक रात को ठहर ही जाओगे तो कौन सा काम बिगड़ जाएगा?
बहुत कहने सुनने के उपरांत अनिच्छा से अपूर्व को उस रात दीदी के पास ठहरना पड़ा। राजी हो जाने पर दीदी ने कहा, भैया, तुम थके हुए दिखाई देते हो, अब चलकर आराम कर लो। अपूर्व की यही इच्छा थी कि शैया पर अंधेरे में अकेले जाकर सो रहे तो उसकी जान बचे। बातें करना भी तो उसे बुरा लगता था। सोने के लिए जिस कमरे के द्वार तक उसे पहुंचाया गया, वहां जाकर देखा कि भीतर अंधकार छाया था। दीदी ने कहा, डरो मत भैया, हवा से बत्ती बुझ गई मालूम होती है, दूसरी बत्ती ले आती हूँ। अपूर्व ने कहा, नहीं दीदी, अब उसकी आवश्यकता नहीं है, मुझे अंधेरे में ही सोने की आदत है। दीदी के चले जाने पर अपूर्व अंधकार से भरे कमरे में सावधानी के साथ शैया की ओर बढ़ा। शैया पर बैठना चाहता था कि इतने में चूड़ियों के खनकने की आवाज सुनाई दी और कोमल बाहुपाश में वो बुरी तरह जकड़ गया। उन्हीं क्षणों पुष्प से कोमल व्याकुल ओष्ठों ने डाकू के समान आकर अविरल अश्रुधारा के भीगे हुए चुंबनों के मारे उसे आश्चर्य प्रकट करने तक का अवसर न दिया। अपूर्व पहले तो चौंक पड़ा, इसके बाद उसकी समझ में आया कि जो काम वो पाषाणी को मनाने के लिए अधूरा छोड़ आया था, उसे आज अश्रुओं के वेग ने पूर्ण कर दिया है। अभी आप रवीन्द्रनाथ टैगोर जी द्वारा लिखी कहानी पाषाणी सुन रहे थे। रवीन्द्रनाथ टैगोर जी की अन्य कहानियां आप कथा साहित्य की प्लेलिस्ट में जाकर सुन सकते हैं। कथा साहित्य में यूं ही अपना साथ बनाए रखिएगा। धन्यवाद।